बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। तापमान में भले ही बढ़ोतरी हो रही हो, लेकिन बारिश से एक बार फिर भी कड़ाके की ठंड का एहसास होने वाला है। बीते रविवार को राज्य के चार जगहों पर हल्की वर्षा दर्ज की गई, लेकिन सोमवार को यानी कि आज कुल 26 जिलों में बारिश होने की संभावना जताई गई है, जिसको लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। उधर पटना के डीएम ने स्कूलों के टाइमिंग में बड़ा बदलाव किया है। हालाँकि राज्य में आज कुहासे और कोल्ड डे को लेकर कोई अलर्ट जारी नहीं हुआ है। मौसम वैज्ञानिकों का मानना है कि शनिवार को इस सीजन का सबसे शक्तिशाली पश्चिमी विक्षोभ हिमालय में प्रवेश किया है। इसके प्रभाव से पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी और बारिश के साथ बिहार में भी बारिश होने की संभावना जताई गई है। मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो भभुआ, रोहतास, औरंगाबाद, गया, बक्सर, भोजपुर, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, नालंदा, शेखपुरा, पटना, जहानाबाद और अरवल में मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। इसके साथ ही जमुई, बांका, भागलपुर, मुंगेर और खगड़िया में हल्की बारिश हो सकती है। ताजा पश्चिमी विक्षोभ के कारण 6 फरवरी तक बारिश का पूर्वानुमान है। उसके बाद अगले तीन दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि की संभावना है। इसके बाद अगले दो दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस की गिरावट होने का पूर्वानुमान है। अगले पाँच दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में कोई विशेष परिवर्तन होने की फिलहाल संभावना नहीं है। कहने का मतलब ये हुआ कि अगले पाँच दिनों तक दिन के तापमान में तो कोई बदलाव नहीं मिला, लेकिन तीन दिनों के बाद एक बार फिर ठंड बढ़ने की संभावना है। आज यानी कि सोमवार के दिन का अधिकतम तापमान 20 से 24 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का पूर्वानुमान है। वहीं रात्रि का तापमान 12 से 14 डिग्री तक दर्ज किया जा सकता है। पटना के डीएम ने मौसम के बदलते रुख को देखते हुए सभी सरकारी, प्राइवेट स्कूलों और कोचिंग संस्थान की टाइमिंग में बदलाव किया है। डीएम के आदेश के अनुसार पटना जिले के सभी निजी सरकारी स्कूल और कोचिंग सेंटर सुबह आठ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक ही चलेंगे। यह आदेश आज यानी पाँच फरवरी से लागू होगा और 10 फरवरी तक प्रभावी रहेगा। वहीं बीते रविवार से देश के अलग अलग शहरों के साथ बिहार के कई जिलों में मौसम का मिजाज बदल गया है। पटना की सुबह तो धूप वाली हुई, लेकिन दोपहर के बाद बादल छाने लगे। शाम होते ही बूंदाबांदी वाली बारिश शुरू हो गई। इसके साथ ही सीतामढ़ी, दरभंगा और सिवान में हल्की बूंदाबांदी दर्ज की गई। एक बार फिर से बता दें कि बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। तापमान में भले ही बढ़ोतरी हो रही हो, लेकिन बारिश से एक बार फिर कड़ाके की ठंड का एहसास होने वाला है। रविवार को राज्य के चार जगहों पर हल्की वर्षा दर्ज की गई, लेकिन सोमवार को यानी कि आज कुल 26 जिलों में बारिश होने का अलर्ट जारी किया गया है। उधर पटना के डीएम ने स्कूलों के टाइमिंग में बड़ा बदलाव किया है। हालाँकि राज्य में कुहासे और कोल्ड डे को लेकर कोई अलर्ट जारी नहीं हुआ है।
मौसम वैज्ञानिकों का मानना है कि शनिवार को इस सीजन का सबसे शक्तिशाली पश्चिमी विक्षोभ हिमालय में प्रवेश किया है। इसके प्रभाव से पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी और बारिश के साथ बिहार में भी बारिश होने की संभावना जताई गई है। वहीं बिहार के आज कई जिलों में हल्की छिटपुट बारिश हो भी रही है।